परिजय बच्चों, आज हम जैव प्रौद्धकिकी एवं उसके उप्योग के बारे में जानेंगे वहाँ सेर, ये रोज़क लग रहा है हाँ, इसलिए मुझे कौन बताएगा कि जैव प्रौद्धकिकी क्या है? आपने सही बताया रितू, क्या कोई मुझे बता सकता है कि जैव प्रौद्धकिकी का उप्योग किन प्रक्रियाओं के लिए किया जाता है? सेर, ऐसी अनेक प्रक्रियाओं हैं जिन के लिए जैव प्रौद्धकिकी का उप्योग किया जाता है जैसे की रूगों की पहचान करने के लिए जीन इस्थानांतरन आ दी बहुत अच्छे प्रतीक आओ अब विस्तार से अध्यन करें इस पार्ट में आप जय प्रोद्दोकी की एवं उसके उप्योग के बारे में जानेंगे उद्देश्य इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे क्रिशी में जय प्रोद्दोकी की के उप्योगों की व्याख्या करना चिकिसा में जय प्रोद्दोकी की के उप्योगों की व्याख्या करना जीन चिकिसा की व्याख्या करना आड़मिक निदान का वर्रणन करना, पार जीवी जन्दूँ और उनके उप्योगों की व्याख्या करना और नैतिक मुद्दों की चार्चा करना क्रिशी में जैव प्रोद्दोगिकी का उप्योग विशिष्ट उप्योगों हेत्व किसी उत्पात को बनाने या रुपांतरित कर दें, पौधों या जन्दूँ में सुधार कर दें के लिए जीवानू, वाइरस, कवक, येस्ट, जन्तुक कोशिका, पादप कोशिका आदी जैसे सजीव जीवों का उप्योग करने वाली प्रो प्रोद्दोकिकी को विस्तार से परिभाशित किया जाता है। क्रिशी में जैव प्रोद्दोकिकी एक कारगड तरीका है, जिसके दोरा उन फसलों को तयार किया जाता है, जो हमारे बदलते वातावरण में बहतर प्रदेशन कर सकें। इनमें से कुछ पीड़क प्रतिरोध प्रतिरोधी, सूखा प्रतिरोधी, लवन सहनशील, उश्मा प्रतिरोधी फसलों का विकास शामिल है। जब प्रयोक शाला में एक जीव के जीन को दूसरे जीव को सुथारने या परिवर्तित करने के लिए अभिप्राय पूर्वक इस्थानांत्रित किया जाता है, तो अन अनुवन्शिक्ता रूपांतरित जीवों का उप्योग अनुवन्शिक्ता रूपांतरित पौधे कई तरह से उप्योगी हो सकते हैं। कीट पीड़क प्रतिरोधी पौधों के कारण कमपीड़त नाजी का उप्योग करने की आविशक्ता होती है। आर्थिक रूप से अधिक अनुकूल क्योंकि पीड़क नाशी वायू, बिद्दा और चल में नहीं जाते हैं। फसल की अधिक पैदावार आनुवन्शिक्ता, रुपान्तरित फसलों को उन विटामिनों से भरपूर बनाया जा सकता है, जिनकी कुछ प्रधान किस्मों में कमी हो सकती है। प्योग, बीटी कपास, बैसिलस, थोरिन, जेन, सीज, द्वारा उत्पन, क्राई प्रोटीन, विभिन कीट पीड़कों के विरुथ, प्रभावित जैव कीट नाशक होते हैं। क्राई जीव विशों को डिम्ब आंतर लियूमन में सक्रिये प्राग जीव विश के रूप में उत्पन किया जाता है। जीव विश आयनिक छद्रों को बनाने वाली कला में स्वल्प लकन और अंतर वेशन को प्रेरित करने वाले ग्राहियों से जुड़ जाते हैं, जो कोशिकाओं और डिम्ब को मार देते हैं। पीड़क प्रतिरोधी पौधा कीटों का हमला एक गंभीर क्रिशी समस्या है, जिससे उपज काफी कम हो जाती है और उत्पादन गुणमत्ता घड़ जाती है। कीटों के कारण खेतों में और साइलों में भंडारन के दौरान नुकसान हो सकता है। प्रतेक वर्ष कीट दुनिया भर की खादे फसलों का लगभग 25 प्रतिशत भाग नश्ट कर देते हैं। RNA अंतरक्षेप द्वारा विशिष्ट जीन को निश्क्रिये करना इस समस्या का वांचनिये प्राकृतिक समाधान है। 203 RNA मध्यवर्थी अंतरक्षेप RNAI जीवों में जीन अभिव्यक्ति को निश्क्रिये करने की सरल और तीवर्विधी है। किसी जीन का निश्क्रिये होना RNA का छोटे छोटे RNA में निमनी करन का परिडाम है। जो समझाद दूद आ रहने को लक्षित करने के लिए रिबॉन्ड यूक्लियेज को सक्रिये करते हैं। और शदियों में जैव प्रोधुकी की का उप्योग। अनुवन शिक्ता निर्मित इंसुलिन। इंसुलिन एक हार्मोन है जो अगनाशे द्वारा उत्पन होता है और जो ग्लुकोस के स्तर को नियंत्रित करता है। इंसुलिन दो पॉली पेप्टाइड श्रिंखलाओं का बना होता है। श्रिंखला A और श्रिंखला B जो आपस में डाई सल्फाइड सेत्वों द्वारा जुड़ी होती है। बीटा कोशिकाओं में इंसुलिन प्राग हार्मोन कन्वर्टेज तथा एक्सो प्रोटियेज, कार्बोकसी, पेप्टाइडेज, यी कहलाने वाले प्रोटीन अभगटक एंजाइम की क्रिया द्वारा प्राग इंसुलिन पूर्ववर्ती अनु से संशलेशित होता है। प्राग इंसुलिन के ये रुपांतरण अनु के केंद्रिय भाग अर्थाथ C-Peptide को प्राग इंसुलिन के C और N अंतस्त सिरों से हटा देते हैं। शेश पॉली पेप्टाइड B और A श्रिंखलाएं आपस में डाई सल्फाइड बंधों द्वारा जुड़े होती हैं। परिपक वो इंसुलिन में C-Peptide उपस्तित नहीं होता है। जीन चिकिस्सा अनुवन्शिक दोशों को सही करने के क्रम में अनुपस्तित या दोशपून जीन की जगह कोशिकाओं में सामाने जीनों को प्रवेश कराना जीन चिकिस्सा कहलाती है। एक कोशिका के जीनों में नया जीन प्राप्त करने के लिए इसे समभाख कहलाने वाले एक अनू में किया जाना चाहिए। वर्तमान में उप्योग किये जा रहे सबसे सामानने समवाहक विशाणूं हैं जो प्रकृतिक रूप से आक्रमन कारी कोशिकाएं हैं और अपने आनुवन्शिक बदार्त को कोशिका के जीनों में प्रवेश कराती हैं. एक समवाहक के रूप में विशाणूं का उप्योग करने के लिए विशाणूं के जीनों को हटा कर कोशिका के लिए निर्धारित नई जीन को प्रतिस्थापित किया जाता है। जब विशाणूं कोशिका पर हमला करेगा तो ये अपने आनुवन्शिक बदार्त प्रवेश कर एक सफल इस्थनांतरण के परिणाम सरूप लक्षित कोश्का में अब नया जीन होगा, जो दोशपूर्ण जीन द्वारा उत्पन समस्य को सही करेगा। विशाणों जिनका समभगों के रूप में उप्योग किया जा सकता है, उनमें शामिल हैं रेट्रो वाइरस जैसे HIV, एडिनो वाइरस, एडिनो संबंध वाइरस और सरल परी सफ्र विशाणों। आणविक निदान किसी उतक या तरल में प्रोटीन, डिने, आरेने जैसे अणवों के अध्यम द्वारा रूगों की पहचान करने की प्रक्रिया आणविक निदान कहलाती है। आणविक निदान और चिकिसा है। रोगों के आणविक कारणों का पता लगाने निगरानी और उपचार करने में उन्नात। विशिष्ट जन संख्याओं की और आउशत विकास और लक्षित आउशदियों के मार्क दर्शन के लिए बायो मारकर का उप्योग। आउशद प्रतिक्रिया, आउशद उपापचय, प्रतिकूल प्रभाव और रोग प्रगती को प्रभावित करने वाली अनुवंशिक विभनताएं। आउशद या नैदानिक संयोजन का पिकास और चिकिस्ये उप्योग। उभरती हुई फार्मेको जिनोमिक और आण्विक नैदानिक प्रद्योगी की नैदानिक और व्यक्तिकच की समय विनियामक मुद्दे। पारजीवी जन्तू, ट्रांस्जेनिक एनिमल्स जन्तू जिनकी अनुवंशिक विशेष्टाओं को एक रुपांतरित जीन द्वारा या अनुवंशिक प्रद्योगी की तक्नीक का उप्योग करके दूसरे जीव से प्राप्त जीन के अंतर वेशन द्वारा बतल दिया गया है। पारजीवी जन्तू कहलाते हैं। पारजीवी जन्तू के उत्पादन के सामानिकारण हैं। कुछ पारजीवी जन्तू का विशेष्ट आर्थिक लक्षणों के लिए उत्पादन किया जाता है। उधारन के लिए पार्जीवी पशुओं को विशिस्ट मानव प्रोटीन युक्त दूद उत्बन करने के लिए बनाया गया था, जो मानव वातिस्भीती के उपचार में सहेता करती है। पार्जीवी जन्तूओं का उप्योग मानव कल्यान के लिए इन जन्तूओं के लाभों को निमनिक शित्रों में वर्गिक क्रित किया जा सकता है। इसके लाभा उपच बढ़ाने के लिए किसानों को एक आसान तरीका भी प्रदान करता है। गुनवत्ता पार्जीवी गाएं अधिक दूद उत्पर्न करती हैं। या कम लेक्टोज या कॉलेस्ट्रोल वाला दूद उत्पर्न करती हैं। सुवर और पशू जिन में अधिक मास होता है फिर जो अधिक उन देती हैं। रोग प्रतिरोध सुवर लेकिन चीन की बहुत ही सीमिस संख्या वर्तमान में पालतू जानवरों में रोगों के प्रतिरोध के लिए सिमिदार है। चिकिस्सा उप्योग, जीनो ट्रांस्प्लांटेशन, पारजीवी स्वर प्रत्यरोपन अंगों की कमी को पूरा कर सकते हैं, पोशन संपूरक और औशधियां, इंसुलिन, वृध्धी हार्मोन और रुधेर इसकंदन रोधी कारकों को पारजीवी गाय, भेड या बकरी के किया जा चुका है, मानव जीन चिकिस्सा में, जीन की दोशपूर्ण प्रतिलिपियों वाले व्यक्ति के जीनों से जीन की सामाने प्रतिलिपी जोड़ना शामिल है, पांच हजार नामित अनुवन्शिक रोगों के उपचार की संभावना बहुत अधिक है, और पारजीवी जन्तू एक महत पूर्ण भूई का निभा सकते हैं। के सूत्रों को स्रावित किया। दूसरे पॉलिमर सूत्रों को निकाल कर और उनको धागों में बुनकर वग्यानिक एक हलका, कठोर, लचीला पदार्थ बना सकते हैं, जिसका उपयोग, सहन्निवर्दी, चिकिस्सा में सूक्षम सीवन और टैनिस रेकेट के तार जैसे जीवों के अनुवन्शिक रूपांतरण के तब अप्रत्याशित और अवांचनिये प्रभाव हो सकते हैं, जब ऐसे जीवों को पारिस्थितिकी दंत्र में सन्निविष्ट कराया जाता है। जन सेवां के लिए ऐसे जीवों के रूपांतरण और उप्योग से अनुमत एककस्व की समस्याएं भी उत्पन्न हुई हैं। इसलिए भारत सरकार ने संगठन इस्थापित किये हैं जो आनुवंशिक रूपांतरण की वैधानिक्ता और जन सेवा के लिए आनुवंशिकता रूपांतरित जीवों के सन्निवेश की सुरक्षा की बारे में निरणें लेने के लिए अधिक्रित हैं। ऐसा ही एक संगठन अनुवंशिक अभियांतर की संतुती सम्मिती यानि जीए एसी है। सन 2001 और 2002 में भारत में 93 मिलियन टन चावल का उत्पादन हुआ और 2011 और 2012 तक सरकार का लक्ष 139 मिलियन टन चावल उत्पादन का है। बायो पाइरेसी बायो पाइरेसी प्राकृतिक रूप से पाई जाने वाली जैवरासाइनिक या आनुवंशिक सामगरी का वैवसाइक रूप से उप्योग करने की कारे पणाली है। विशेश कर एकस्व प्राप्त करके जो उस समुदाए जिससे ये उत्पन हुई है उसको उचित मुआवजे का भुक्तान करने में विफल रहने पर भविश में इसके उप्योग को प्रती बंधित करती है। भारत में उखने वाला पास्मती चावल अपने विशिष्ट स्वाद और सुगंद के लिए मशूर है। लेकिन एक अमरीकी कमपनी ने अमेरीकन एकस्व वा ट्रेट मार्क कार्याले द्वारा एकस्व अधिकार प्राप्त कर लिया था। इस कमपनी ने भारतिये किस्मों को अर्थ बौने किस्मों से संकरन करा कर बास्मती की नई किस्मों विक्सित की। और चिकिस्सा में अनुसंधान के लिए हो सकते हैं। ये पहली बार है जब DNA के विशिष्ट खंडों को टर्न और या टर्न आफ किया गया है। उन्होंने American Chemical Society के जन्रल में प्रकाशित अपने शोध पत्रों में प्रकाश की तीवरता का उप्योग करके जीन अभिव्यक्ती के इस्तर को अनुकूल बनाने के बारे में जानकारी भी दी है। साहरांश आईए हमने जो कुछ सीका है उसे संग्शेप में दोहराएं। विशिष्ट उप्योगों है तू किसी उत्पात को बनाने या रूपांतरित करने पौधों या जन्तों में सुधार करने के लिए जीवाडों वाइरस, कवक, यीस्ट, जन्तु कोशिका, पादप कोशिका आदी जैसे सजीव जीवों का उप्योग करने वाली प्रद्योकीकी के रूप में जयो प्रद्दोकी की को विस्तार से परिभाशित किया जाता है। RNA अंतर्क शेब द्वारा विशिष्ट जीन को निश्क्रिय करना कीठ हमले की समस्या का वांचनिय प्राकृतिक समधान है। अनुवंशिक दोशों को सही करने के क्रम में अनुपस्तित या दोशपून जीन की जगा कोशिकाओं में सामाने जीनों को प्रवेश कराना जीन सी किस्ता कहलाती है। किसी उतक या तरल में प्रोटीन, डी एने, आरेने जैसे अनुवं के अधियन दोरा रोगों की पहचान करने की प्रक्रिया आन्विक निदान कहलाती है। जन्तु जिनकी आनुवंशिक विशेष्टाओं को एक रुपांतरित जीन दोरा या आनुवंशिक प्रवद्वकिकी की तकनीक का उप्योग करके, दूसरे जीव से प्राप्त जीन के अंदर विशन दोरा बतल दिया गया है। पार जीवी जन्तु कहलाते हैं। भारा सरकार ने संगठन इस्थापित किये हैं जो आनुवंशिक रुपांतरन की वैथानिक्ता और जन्सेवा के लिए आनुवंशिक्ता रुपांतरित जीवों के सन्निवेश की सुरक्षा की बारे में निरणय लेने के लिए अधिकृत हैं। बायो पायरेसी प्राकृतिक रूप से पाई जाने वाली जैवरासाइनी किया आनुवंशिक सामगरी का वैवसाइक रूप से उप्योग करने की कारेपनाली है। विशेश कर एक अस्व प्राप्त करके जो उस समुदाय जिससे ये उत्पन हुई है उसको उचित मुआवजे का भुगतान करने में विफल रहने पर भविश में इसके उप्योग को प्रतिबंधित करती है। झाल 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 झाल